बहुत समय पहले की बात है, चंदनपुर नामक गाँव में एक भरत नाम का आदमी रहता था। भरत का स्वभाव बहुत आलसी था, लेकिन वो थोड़ा भोला भाला भी था। भरत का काम बस खाना पीना और पूरे दिन सोना था। भरत के परिवार के लोग जब भरत से काम करने को कहते तो भरत कोई ना कोई बहाना बना देता, क्योंकि भरत का स्वभाव बहुत ही आलसी था। वो कोई भी काम ढंग से नहीं करना चाहता था। और ऐसे ही एक दिन उसका बड़ा भाई काम के लिए कहने लगा।
अरे भरत, तुम मेरे साथ खेतों पर चलना और वहाँ मेरे साथ काम कराना।
और तभी भरत की माँ भी बोल पड़ी।
हाँ भरत, तेरा भाई सही कह रहा है। अब तू आलस छोड़ और भाई के साथ खेतों पर चला जा। और कब तक तेरा भाई अकेला काम करता रहेगा? तुझे भी अपने भाई के साथ काम करना चाहिए और उसके साथ खेतों पर जाना चाहिए भरत।
और इस बात पर भरत बोला,
क्या माँ, मुझे काम नहीं करना। अब मैं इस घर को छोड़कर चला जाऊँगा और ऐसी जगह जाऊँगा जहाँ मुझे काम नहीं करना पड़े और मैं आराम से खा पी कर सो सकूँ। और अब मैं इस गाँव को छोड़कर जा रहा हूँ।
और बस फिर क्या, चंदन अपने घर से निकल आया। यूँ ही भटकते हुए वो एक आश्रम में पहुँचा। उसने वहाँ एक गुरुजी को देखा। गुरुजी के साथ भरत ने उनके शिष्यों को भी देखा। शिष्य बस मंदिर की पूजा ही करते हैं और अन्य कार्य नहीं करते हैं। बस फिर क्या, भरत सोचने लगा।
आश्रम से बढ़िया मेरे लिए जगह तो हो ही नहीं सकती। यहाँ कोई काम दाम तो है नहीं, बस मंदिर की पूजा पाठ ही तो करनी है, वो मैं कर लूँगा।
और फिर क्या, इतना सोचते हुए भरत मंदिर के पुजारी के पास पहुँचा और बोला,
प्रणाम गुरुजी, मैं पास ही के गाँव में से आया हूँ और मैं कुछ दिन आपके आश्रम में रह सकता हूँ क्या?
गुरुजी बोले।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम इस आश्रम में अवश्य रुक सकते हो।
भगत बोला,
साधु महाराज, मैं कोई काम नहीं कर सकता क्योंकि काम करने में मुझे बहुत आलस आता है।
साधु महाराज बोले,
अरे, हमारे आश्रम में कोई काम है ही नहीं, बस तुम्हें पूजा पाठ करनी होगी।
और इस बात पर भगत खुश होते हुए बोला, ठीक है गुरुजी, मैं पूजा पाठ तो कर सकता हूँ। और फिर क्या, भगत आश्रम में ही रुक गया और ना ही कोई काम धाम, बस सारे दिन सोना और खाना ही उसका काम था। भगत पूजा पाठ पूरे मन लगा के करता था। भगत को आश्रम में रहते हुए एक महीना पूरा हो चुका था। भगत जब पूजा पाठ समाप्त कर रसोई में कुछ खाने को लेने गया, उसने देखा कि रसोई के सभी बर्तन खाली पड़े हुए हैं। भगत गुरुजी के पास गया और बोला,
गुरुजी, आज खाना नहीं बनेगा क्या? किचन के सभी बर्तन खाली हैं।
गुरुजी बोले,
हाँ हाँ आज एकादशी है। आज आश्रम के सभी साधुओं का उपवास है और हाँ तुम भी आज उपवास रखो।
भगत बोला,
गुरुजी, मैं उपवास नहीं रह सकता। कृपा करके मुझे क्षमा कीजिए, क्योंकि मुझे बहुत भूख लगती है।
गुरुजी बोले,
हाँ हाँ चलो ठीक है, तुम्हें उपवास नहीं रखना है तो मत रखो।
लेकिन तुम स्वयं के लिए खाना खुद ही बनाओगे। भगत तो बहुत आलसी था, उसे तो बस बैठकर खाने की ही आदत थी, लेकिन बेचारा करता क्या, उसे भूख जो लगी थी। लकड़ी, आटा, घी, सब्जी लेकर चंदन अभी बैठा ही था, तभी गुरुजी आ गए और बोले,
भगत, आज तुम अपना खाना नदी के पार बनाना और राम जी का भोग लगाना मत भूलना।
भगत ने बोला, ठीक है गुरुजी, अब मैं चलता हूँ, खाना बनाकर राम जी का भोग लगा दूँगा। भगत ने नदी पार पहुंचकर जैसे तैसे पहली बार खाना बनाया और चंदन मन ही मन सोच रहा था।
अरे भाई, खाना बनाना तो मुश्किल काम है, जैसे तैसे मैंने बना तो लिया है। ओ हाँ, गुरुजी ने कहा था कि खाना बनाने के बाद राम जी का भोग ज़रूर लगाना। अच्छा, अब मैं राम जी को याद करके उनका भोग लगाता हूँ।
और फिर भगत पूरे भक्ति भाव से राम जी को याद करने लगा और कहने लगा, आओ मेरे राम जी, भोग लगाओ मेरे राम जी, जल्दी से आ जाओ मेरे राम जी।
अरे प्यारे राम जी, जल्दी से आ जाओ, मेरा खाना ठंडा हुआ जा रहा है और वहाँ आश्रम में भी कुछ नहीं बना है। आप जल्दी ही आ जाओ, मुझे बहुत जोरों की भूख लग रही है।
और वो कहते हैं ना कि भगवान भी भक्तों के वश में ही होते हैं। श्री राम अपने भक्त की सरलता पर बहुत मुस्काए और माता सीता के साथ धरती पर प्रकट हो गए। सीता माँ को देखकर भगत सोचने लगा।
मैंने तो सिर्फ़ राम जी को ही याद किया था और उन्हीं को बुलाया था, लेकिन अब ये दो लोग आ गए हैं और मैंने बस दो लोगों का ही खाना बनाया है। आप चलो कुछ नहीं, मैं राम और सीता जी को ही अपना खाना दे देता हूँ।
भगत का बनाया हुआ खाना राम और सीता जी ने बहुत ही आनंद और प्रेम से खाया। राम और सीता जी आपस में बातें करने लगे कि भगत ने खाना बड़ा ही स्वादिष्ट बनाया है।
देखो राम जी, इस बार तो आप दो लोग आ गए, लेकिन अगली बार जब भी आना तो मुझे बताकर आना कि आप कितने लोग आ रहे हो, क्योंकि आज मैं भूखा रह गया।
राम जी भगत की सरलता पर मुस्काए और सीता माँ भी इस बात पर गदगद हो गई कि उनका भक्त कितना भोला और सरल है। श्री राम और माता सीता अंतर ध्यान हो गए। अगली एकादशी का दिन आया। फिर भगत एकादशी में श्री राम जी को बुलाना भूल गया। कुछ दिनों बाद फिर एकादशी आई। इस बार एकादशी पर भगत सोच में पड़ गया।
कि कहीं तीन लोग ना आ जाएँ तो मैं भूखा ही रह जाऊँगा। इससे पहले एकादशी पर यही हुआ था।
भगत गुरुजी से बोला।
गुरुजी महाराज, मैं नदी पार रसोई बनाने जा रहा हूँ, पर आज पहले की अपेक्षा ज़्यादा अनाज लगेगा।
क्योंकि एक की कहकर दो लोग आते हैं भोजन करने।
गुरुजी हँसते हुए बोले, हाँ ले जाओ भगत, तुम दो लोगों के लिए अनाज ले जाओ। लगता है तू भूख के मारे बावला हुआ जा रहा है। की बार चंदन ने दो लोगों का खाना बनाया और बड़े प्रेम से राम जी को याद किया और कहा, राम जी मैंने आज दो लोगों का खाना बनाया है और खाना ठंडा हो रहा है, तो आप जल्दी पधार कर मेरा खाना ग्रहण करें। भगवान की महिमा भी निराली है। उन्हें भी अपने भक्तों के साथ हँसी ठिठोली करने में मज़ा आता है। सीता राम तो आए ही थे, लेकिन उनके साथ लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न और हनुमान जी भी थे। अब बेचारा भगत बड़ा ही सोच में पड़ गया, मैंने बनाया तीन लोगों का खाना, अब इतने सारे लोग आ गए हैं। अब बेचारा भगत करता क्या। फिर उसने आदर सत्कार से राम जी और उनके सभी सहयोगियों को बुलाया, सबको खाना परोसा और प्रेम से खाना खिलाया। लेकिन भगत मन ही मन सोच रहा था, यहाँ तो दो को बुलाओ तो पूरा खानदान आ जाता है। थोड़े ही दिन बाद फिर एकादशी आई। चंदन ने गुरुजी से बोला,
क्यों गुरुजी महाराज, ये प्रभु श्री राम अकेले क्यों नहीं आते? कितने सारे लोगों को ले आते हैं। मैं तो बस उन्हें ही याद करता हूँ, वो जाने क्या सबको ही ले आते हैं अपने साथ। और सुनो गुरुजी, आज मुझे अनाज ज़्यादा चाहिए।
साधु महाराज ने अनाज ज़्यादा ले जाने के लिए हाँ कर दी। साधु महाराज सोचने लगे कि ये भगत मुझसे हर बार अनाज बढ़ा कर ले जाता है, कहीं ये बाजार में बेचता तो नहीं। मुझे भगत का पीछा करना होगा। भगत जब नदी पार करके जंगल में पहुंचा, तब गुरुजी भी उसके पीछे पीछे जंगल में पहुंच गए। भगत ने खाना बनाने का सामान तो एक तरफ रख दिया और हाथ जोड़कर राम सीता को याद करने लगा और कहता है,
सिया राम की जय हो, वीर हनुमान की जय हो।
प्रभु मुझे क्षमा करो, लेकिन खाना मैं आज पहले नहीं बनाऊंगा। और जब आप आओगे ना तो आप खुद ही खाना बना लेना।
देखते ही देखते सारा राम दरबार मौजूद हो गया। राम जी मुस्कुराए और सीता माता भी गदगद हो गई भगत की बात सुनकर। भगत बोला,
प्रभु, इस बार मैंने खाना नहीं बनाया है। राम जी, भोजन बनाकर क्या फ़ायदा? मैं तो भूखा ही रहूँगा ना। आप कभी दो की कहते हो, तीन आ जाते हो, चार की कहते हो, पाँच आ जाते हो, इसलिए आज मैंने खाना नहीं बनाया है। आखिर में मुझे तो भूखा ही रहना पड़ता है ना। राम जी, आप ही बना लो और खुद ही खा लो।
राम जी बोले, भक्त की जैसी इच्छा। राम, लक्ष्मण और सीता जी ने मिलकर खाना बनाया और सभी ने प्रेम से खाना खाया। और तभी वहाँ साधु महाराज आए। साधु महाराज सोचने लगे, ये भगत बिना भोजन बनाए अकेला क्यों बैठा है? और भगत से बोले, भगत बेटा, आज खाना क्यों नहीं बनाया है? भगत बोला,
गुरुजी अच्छा किया कि आप यहाँ आ गए। देखो कितने लोग आए हुए हैं प्रसाद लेने।
गुरुजी कहने लगे कि मुझे तो यहाँ कोई नहीं दिखाई दे रहा है। तभी भगत परेशान हो गया और राम जी से बोला,
राम जी, आप गुरुजी को क्यों दिखाई नहीं दे रहे हैं? हमारे गुरुजी तो बहुत बड़े पंडित हैं, महाज्ञानी हैं, फिर भी।
श्री राम जी ने उत्तर दिया, माना कि तुम्हारे गुरुजी को सब आता है, लेकिन वह सरल नहीं है तुम्हारी तरह। तभी भगत गुरुजी से बोला,
गुरुजी, आप सरल नहीं हो मेरी तरह, ऐसा मुझसे राम जी ने कहा है।
गुरुजी को यह एहसास हुआ कि उन्होंने सब कुछ पाया, लेकिन भगत की तरह सरलता नहीं पाई है। और और प्रभु तो मन की सरलता से ही मिलते हैं। और गुरुजी महाराज ने राम जी से प्रार्थना की कि मेरी आपसे एक ही विनती है, कृपा करके मुझे अपने दर्शन दीजिए। तभी प्रभु श्री राम प्रकट हुए और उन्होंने गुरुजी को भी दर्शन दिए। गुरुजी अब समझ चुके थे कि भगवान हमेशा भक्त की सरलता पर ही लालायित रहते हैं। इसके बाद भगत अपने गांव चला गया। उसने साक्षात राम सीता जी के दर्शन किए थे। ये बात उसने अपनी माँ और भाई को बताई। इस बात को सुनकर माँ और भाई दोनों भगत पर गर्वित होने लगे। और फिर भगत आलस छोड़कर अपने माँ और भाई के साथ खेतों पर काम करने लगा।
और अब उसे विश्वास हो चुका था कि वो जो भी भोजन बनाएगा, प्रभु श्री राम उसे अवश्य खाने आएँगे।